नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Mera Naam Meri Pehchan चैनल पर स्वागत है। इस महिला दिवस के शुभ अवसर पर मैं इस वीडियो के माध्यम से अपने विचार रखने जा रही हूँ। सबसे पहले आप सभी को महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आंचल में ममता लिए हुए, नैनों से आँसू पिए हुए, सौंप दे जो पूरा जीवन, फिर क्यों आहत हो उसका मन। खुशी की बात है कि आज महिलाएँ जीवन के हर क्षेत्र में पुरुषों से कंधे से कंधा मिलाकर चल ही नहीं रही हैं, बल्कि धीरे-धीरे उनसे आगे निकल रही हैं। लेकिन फिर भी अब भी कई ऐसी चुनौतियाँ हैं जो उनके कदमों को रोकने का काम कर रही हैं। वैसे तो हर क्षेत्र में महिलाओं ने अपनी काबिलियत, हुनर और मजबूत इच्छा शक्ति से उस हर चुनौती को चकनाचूर कर दिया है जो उसकी तरक्की में बाधा पहुंचाने का काम करती हैं। लेकिन अब भी ऐसी कई चुनौतियां हैं जिनसे वो आज भी जूझ रही है। आज भी एक बड़ी संख्या में लड़कियां और बच्चियां अपनी शिक्षा को पूरा नहीं कर पाती और गरीबी या पारिवारिक समस्या की वजह से छोटी उम्र में ही स्कूल छोड़ने को मजबूर होती हैं। अशिक्षित होने की वजह से अधिकांश महिलाएं अपने जीवन स्तर में सुधार करने में खुद को असमर्थ महसूस करती हैं। वैसे तो हमारे संविधान में पुरुषों और महिलाओं को समान अधिकार दिए हैं, लेकिन आज भी जीवन के हर क्षेत्र में लड़कियों और महिलाओं को घर से लेकर कार्य क्षेत्र में भेदभाव का सामना करना पड़ता है। आज़ादी के इतने सालों के बाद भी आज भी हमारे समाज में महिलाओं के लिए रूढ़िवादी सोच कायम है। वैसे तो महिलाओं ने पुरुषों से संबंधित खेलों या फिर कोई कार्य क्षेत्रों में अपने कदम रखे और सफलता भी पाई है, लेकिन फिर भी आज भी महिलाओं को इन कार्यों को करने के लिए पहले परिवार और फिर समाज की नाराज़गी का सामना करना पड़ता है। जहाँ बेटियों को देवी दुर्गा, लक्ष्मी रूप माना जाता है, वहीं आज के दौर में महिलाएँ ही नहीं, छोटी-छोटी बच्चियाँ भी रेप, हत्या, किडनैपिंग और तस्करी जैसे गंभीर अपराध का शिकार हो रही हैं। तो वहीं महिलाओं के खिलाफ एसिड अटैक, गैंगरेप, घरेलू हिंसा जैसे मामलों ने महिलाओं के लिए देश को एक असुरक्षित स्थान बना दिया है। लेकिन अगर पुरुष और समाज महिलाओं के प्रति अपनी मानसिकता में बदलाव लाए और कानूनों का सख्ती से पालन किया जाए तो समाज में बढ़ते अपराधों पर रोक लगाई जा सकती है।
इन सभी भय भयावह परिस्थितियों व हालातों से संघर्ष करते हुए नारी ने जो साहस का परिचय दिया है, वह आश्चर्यजनक है। आज नारी की भागीदारी के बिना कोई भी काम पूर्ण नहीं माना जा रहा है। आज आज की महिला हर मामले में आत्मनिर्भर और स्वतंत्र है और पुरुषों के बराबर सब कुछ करने में सक्षम भी हैं। हमें महिलाओं का सम्मान जेंडर के कारण नहीं, बल्कि उनकी स्वयं की पहचान के लिए करना होगा। हमें यह स्वीकार करना होगा कि घर और समाज की बेहतरी के लिए पुरुष और महिला दोनों समान रूप से योगदान करते हैं। हर महिला पुरुष से भी विशेष होती है। खुद मौत के दरवाजे पर जाकर एक नन्ही सी जान को जन्म देती है। वह अपने आसपास की दुनिया में बदलाव ला रही है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बच्चों की परवरिश और घर को स्वर्ग बनाने में एक प्रमुख भूमिका निभाती है। यह हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उस महिला की सराहना करें और उसका सम्मान करें। जहाँ नारियों की पूजा की जाती है, वहीं देवता भी निवास करते हैं। वास्तव में स्त्रियाँ जन्म से अबला नहीं होती, उन्हें अबला बनाया जाता है। जन्म के समय एक स्त्री शिशु की जीवनी शक्ति का एक पुरुष शिशु की अपेक्षा अधिक प्रबल होती है, लेकिन समाज अपनी परंपराओं और रीति रिवाजों एवं जीवन मूल्यों के द्वारा महिलाओं को सबला से अबला बनाता है। ऐसे में आवश्यकता है कि इस बात की कि हमें महिलाओं का सशक्तिकरण करने के लिए उन्हें एहसास दिलाना होगा कि उनमें अपार शक्ति है, उनको अपनी आंतरिक शक्ति को जगाना होगा, क्योंकि जिस प्रकार एक पक्षी के लिए केवल एक पंख के सहारे उड़ना संभव नहीं है, वैसे ही किसी राष्ट्र की प्रगति केवल पुरुषों के सहारे नहीं हो सकती। किसी ज़माने में अबला समझे जाने वाली नारी को मात्र भोग एवं संतान उत्पत्ति का ज़रिया समझा जाता था। जिन औरतों को घरेलू कार्यों में समेट दिया गया था, वह अपनी इस चार दीवारी को तोड़कर बाहर निकली हैं और अपना दायित्व स्फूर्ति से निभाते हुए सबको हैरान कर दिया है। इक्कीसवीं सदी नारी के जीवन में सुखद संभावनाएँ लेकर आई है। नारी अपनी शक्ति को पहचानने लगी है और वह अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हुई है। लेकिन यहाँ हम सभी इस कटु सत्य से मुँह नहीं मोड़ सकते कि महिलाओं को आज भी पुरुषों की तुलना से कम आंका जाता है। आज भी उसे अबला समझा जाता है। महिला दिवस तो तब सफल होगा जब महिलाएँ और पुरुष को बराबर का सम्मान दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ like, share और comment ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।